श्रीमद भगवत गीता अध्याय दो सांक्यय योग जय श्री कृष्ण दोस्तों पहले अध्याय में आपने सुना कि किस प्रकार दुर्योधन की सेना में अपने रिष्टेदारों गुरुजनों को देखकर अर्जुन के पैर कापने लगे युद्ध में अपने कुल के नाश का डर अर्जुन को सताने लगा शोक से संतप्थ हुआ मनवाला अर्जुन युद्ध भूमी में बानो सहित धनुष को त्याग कर रत के पिछले भाग में बैठ गया अब श्री भगवान उसका उत्तर देंगे और इस अध्याय का नाम है सांक्यय योग अब यहां से शुरुवात होती है उस ज्ञान की जिसके लिए भगवत गीता दुनिया का सबसे महांतम ग्रंथ है और ज्ञान का भंदार माना जाता है संजेद रित्राष्ट से कहते हैं कि हे राजन उस प्रकार करुणा से व्याप्त और आस्वों से पूर्ण तथा व्याकुल नेत्रों वाले शोक्यूक्त उस अर्जुन के प्रती भगवान श्री कृष्ण ने यह वचन कहा श्री भगवान बोले हे अर्जुन तुझे इस असमय में यह मोह किस हे तुसे प्राप्त हुआ क्योंकि न तो ये श्रेष्ट पुरुषोद्वारा आचरित है न स्वर्ग को देने वाला है और नहीं कीर्थी को बढ़ाने वाला है भगवान यहां अर्जुन से पूछते हैं कि हे अर्जुन जबकि अब युद्ध शुरू होने वाला है ऐसी अवस्था में बुद्धिमान होते हुए भी तुम्हारे अंदर ऐसा मोह कहां से आ गया इसलिए हे अर्जुन नपुन सकता को मत प्राप्थ हो तुझ में यह उचित नहीं जान पड़ती है हृदय की तुछ्ष दुर्बलता को त्याग कर युद्ध के लिए खड़ा हो जा तब अर्जुन श्री भगवान से कहते हैं हे मधु सूदन मैं रणभूमी में किस प्रकार बानों से भीष्म पितामः और द्रोनाचार्य के विरुद्ध लड़ूंगा क्योंकि हे अरे सूदन वे दोनों ही पूजनिय है इसलिए इन महानुभाव गुरुजनों को न मार कर मैं इस लोक में भिक्षा मानकर खाना कल्यानकारक समझता हूँ क्योंकि गुरुजनों को मार कर भी इस लोक में रुधिर से सने हुए अर्थ और काम रूप भोगो को ही तो भोगूनगा इसमें अर्जुन ने ये भाव दिखलाया है कि गुरू जनों को मारना सर्वता अनुचित है उनको मार कर भी क्या मिलेगा ना तो मुक्ती मिलेगी और ना ही धर्म की सिद्धी होगी केवल इस लोक में अर्थ और काम रूप तुछ भोगी तो मिलेगा जिनका मूल या इन गुरू जनों के जीवन के सामने कुछ भी नहीं है हत्या के फलस्वरूप मेरे हाथ उनके रक्ट से सने हुए ही होंगे इसलिए ऐसे भोगों को प्राप्त करने के लिए गुरू जनों का वध करना कदापी उचित नहीं है हम ये भी नहीं जानते कि हमारे लिए युद्धा करना और ना करना इन दोनों में से कौन सा श्रेष्ट है अथवा ये भी नहीं जानते कि उन्हें हम जीतेंगे या हमको वे जीतेंगे और जिनको मार कर हम जीना भी नहीं चाहते, वे ही हमारे आत्मियद रित्राष्ट्र के पूत्र हमारे मुकाबले में खड़े हैं इसलिए मैं आपसे पूछता हूँ, कि जो साधन निश्चित कल्यानकारक हो, वो मेरे लिए कहिए, क्योंकि मैं आपका शिश्य हूँ, इसलिए मुझको शिक्षा दीजिए क्योंकि भूमी में निश्कन तक, धन, धान्य, संपन्न, राज्य को, और देवताओं के स्वामी पने को प्राप्त होकर भी, मैं उस उपाय को नहीं देखता हूँ, जो मेरी इंद्रियों के सुखाने वाले शोप को दूर कर सके इसमें अर्जुन ने ये भाव दिखलाया है कि युद्ध में विजय पालेने पर, ज्यादा से ज्यादा मैं इस प्रित्वी पर राज्य प्राप्त कर लूनगा, परंतु यदि मुझे देवताओं का आधिपत्य भी मिल जाए, तो भी वह मेरे इंद्रियों को सुखा देने वाले शोक को दूर करने में समर्थ नहीं है, इसलिए मुझे कोई ऐसा उपाय बताए, जो मेरी इंद्रियों को सुखाने वाली शोक को दूर करके, मुझे सदा के लिए सुखी बना दे। संजे धृत्राष्ट्र से कहते हैं, हे राजन, निद्रा को जीतने वाले अर्जुन, अंतर्यामी श्री कृष्ण महाराज के प्रती इस प्रकार कहकर, फिर श्री गोविंद भगवान से कहकर, कि युद्ध नहीं करूंगा, और चुप हो गए। हे भरत्वन्शी धृत्राष्ट्र, अंतर्यामी श्री कृष्ण महाराज, दोनों सेनाओं के बीच में शोक करते हुए उस अर्जुन को, हस्ते हुए यह वचन बोले, श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, तु न शोक करने योग्य मनुष्यों के लिए शोक करता है, और प न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था, अत्वा ये राजालोग नहीं थे, और न ऐसा ही है कि इससे आगे हम सब नहीं रहेंगे जिस प्रकार जीवात्मा की इस देह में बालकपन, जवानी और व्रिधावस्था होती है, वैसे ही मरने के बाद नए शरीर की प्राप्ती होती है, उस विशय में धीर-पुरुष मोहित नहीं होता इसमें श्री भगवान के कहने का भाव है कि जिस प्रकार बालकपन, जवानी और बुड़ापा ये अवस्थाय आत्मा की नहीं होती है, स्थूल शरीर की होती है और आत्मा में उनका आरोप किया जाता है ठीक उसी प्रकार एक शरीर से दूसरे शरीर में आना जाना भी, वास्थाव में आत्मा का नहीं होता, सूक्षम शरीर का ही होता है और उसका आरोप आत्मा में किया जाता है इसलिए इस तत्व को नहीं जानने वाले, अज्ञानी जन ही मरने वाले का शोक करते हैं, दीर पुरुष ऐसा नहीं करते, क्योंकि उनकी दृष्टी में आत्मा का शरीर से कोई संबंध नहीं है, इसलिए तुम्हारा शोक करना उचित नहीं है हे कुन्ती पुत्र, सर्दी, गर्मी और सुख दुख को देने वाले इंद्रिय और विशयों के सयोग तो उत्पत्ती विनाशशील और अनित्य है, इसलिए हे भारत तु उनको सहन कर इसमें श्री भगवान के कहने का भाव है कि सर्दी, गर्मी, सुख दुख ये सब इंद्रियों के विकार है, इसलिए उसे क्षण भनगुर और अनित्य समझ और शोक मत कर क्योंकि हे पुरुष श्रेष्ट, दुख सुख को समान समझने वाले, जिस धीर पुरुष को ये इंद्रियों और विशयों के सयोग व्याकुल नहीं करते, वो मोक्ष के योग्य होता है दोस्तों हमारे जीवन में भी दुख आने पर हम दुखी हो जाते हैं जबकि ज्यानी पुरुष जानता है कि अगर दुख घर में प्रवेश किया है, तो सुख भी जरूर दरवाजे पर ही खड़ा होगा इसलिए जो मनुष्य किसी भी विशम परिस्थिती से व्याकुल नहीं होता, वैसा ज्यानी मनुष्य पर मात्मा की प्राप्ती का पात्र बन जाता है असत वस्तू की सत्ता नहीं है और सत का अभाव नहीं है इस प्रकार इन दोनों का ही तत्व तत्व ज्यानी पुरुशो द्वारा देखा गया है इसमें भगवान श्री कृष्ण का भाव है कि असत अर्थात शरीर इंद्रिय की कोई सत्ता यानी भाव नहीं है इसलिए अपने स्वजनों के शरीर की नाश की आशनका से शोग करना अनुचित है सत का भाव यहां परमात्मा से है परमात्मा सर्वव्यापी है, अखंड और निर्विकार है इसलिए यदि तुम आत्म रूप से अपने स्वजनों के नाश की आशनका करके शोक करते हो, तो भी तुम्हारा शोक करना उचित नहीं है नाश्रहित तो तु उसको जान, जिससे ये संपूर्न जगत द्रिश्यवर्ग व्याप्त है इस अविनाशी का विनाश करने में कोई भी समर्थ नहीं है श्री भगवान कहते हैं, परमात्मा का कोई भी नाश नहीं कर सकता, इसलिए परमात्मा ही सत है उस नाश्रहित, अप्रमेय, नित्य स्वरूप जिवात्मा के ये सब शरीर नाश्वान कहे गए है एसलिए हे भरत्वन्शी अर्जुन, तु युद्ध कर, यहां श्री कृष्म का भाव है, कि जब ये बात सिधा हो चुकी है, कि शरीर नाशवान है, उनका नाश अनिवार्य है, और आत्मा नित्य है, उसका कभी नाश नहीं होता, तो युद्ध करने में शोक का कोई कारण ही नहीं है, जो इस आत्मा को मारने वाला समझता है, तथा जो इसको मरा मानता है, वे दोनों ही नहीं जानते, क्योंकि ये आत्मा वास्तव में, न तो किसी को मारता है, और न किसी के द्वारा मारा जाता है, यहां श्री भगवान का भाव है, कि स्थूल शरीर से सूक्षम शर शरीर की क्रिया से किसी दूसरे स्थूल शरीर के प्रानों का वियोग होता है उसे मारने वाला कहते हैं इसलिए मारने वाला भी शरीर ही है आत्मा नहीं है किन्तु शरीर के धर्मों को अपने में अध्यारोपित करके अज्यानी लोग आत्मा को मारने वाला मान लेते हैं इसलि यह उत्पन होकर फिर होने वाला ही है, क्योंकि यह अजन्मा, नित्य, सनातन और पुरातन है, शरीर के मारे जाने पर भी यह नहीं मारा जाता। यह अत्मा का काम नहीं है, इसलिए किसी के लिए भी किसी प्रकार का शोप करना उचित नहीं है। आत्मा नित्य, सर्वव्यापी, अचल, स्थिर रहने वाला और सनातन है। यह आत्मा अव्यक्त है, अर्थात आत्मा किसी भी इंद्रिय के द्वारा जाना नहीं जा सकता है। यह आत्मा अचिंत्य है, अर्थात आत्मा मन का भी विशय नहीं है। यह आत्मा विकार रहित कहा जाता है इसलिए हे अर्जुन इस आत्मा को उपर्युक्त प्रकार से जान कर तू शोक करने योगय नहीं है अर्था तुझे शोक करना उचित नहीं है किन्तु यदि तू इस आत्मा को सदा जन्म लेने वाला तथा सदा मरने वाला मानता है तो भी हे महाबा हो तू इस प्रकार शोग करने के योगे नहीं है क्योंकि इस मान्यता के अनुसार जन्मे हुए की मृत्यु निश्चित है और मरे हुए का जन्म निश्चित है इससे भी इस बिना उपाएवाले विशय में तू शोक करने के योग्य नहीं है हे अर्जुन संपूर्ण प्रानी जन्म से पहले अप्रकट थे और मरने के बाद भी अप्रकट हो जाने वाले हैं केवल बीच में ही प्रकट है फिर ऐसी स्थिती में क्या शोक करना है कोई एक महापुरुष ही इस आत्मा को आश्चर्य की भाती देखता है वैसा ही दूसरा कोई महापुरुष ही इसके तत्व का आश्चर्य की भाती वर्णन करता है तथा दूसरा कोई अधिकारी पुरुष ही इसे आश्चर्य की भाती सुनता है और कोई कोई तो सुनकर भी इसको नहीं जानता यहां श्री भगवान का भाव है कि आत्मा आश्चर्य मय है इसलिए उसे देखने वाला संसार में कोई विरला ही होता है और वह उसे आश्चर्य की भाती देखता है जो महापुरुष परमात्मा को जानने वाले है जो सम्पूर्ण वेदों और शास्त्रों के ग्याता है वे ही आत्मा का वर्नन कर सकते है और उनका वर्नन करना भी आश्चर्य की भाती होता है इस आत्मा के वर्नन को सुनने वाला सदाचारी आस्तिक पुरुष भी कोई विरला होता है और उसका सुनना भी आश्चर्य की भाती होता है हे अर्जुन यह आत्मा सबके शरीरों में सदा ही अवध्या है, इसका कभी नाश नहीं हो सकता, इस कारण संपूर्ण प्रानयों के लिए तू शोक करने के योगय नहीं है, तथा अपने धर्म को देखकर भी तू शोक करने के योगय नहीं है, अर्था तुझे भय नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्षत्रिय के लिए धर्म युक को भाग्यवान क्षत्रिय लोग ही पाते हैं। किन्तु यदि तू इस धर्मयुक्त युद्ध को नहीं करेगा, तो स्वधर्म और कीर्ती को खोकर पाप को प्राप्त होगा। तथा सब लोग अनंत काल तक तेरी अपकीर्ती की चर्चा करेंगे और माननिय पूरुष के लिए अपकीर्ती मरन से भी बढ़कर है। और जिनकी द्रिष्टी में तू पहले बहुत सम्मानित होकर अब लगुता को प्राप्त होगा। वे महारती लोग तुझे भाय के कारण युद्ध से हटा हुआ मानकर तुम्हें दर्पोक समझेंगे। तेरे वैरी लोग अर्थात तुम्हारे शत्रुगन, तेरे सामर्थ्य की निंदा करते हुए, तुझे बहुत से न कहने योग्य वचन भी कहेंगे। उससे अधिक दुख और क्या होगा। या तो तु युद्ध में मारा जाएगा और स्वर्ग को प्राप्थ होगा, अथवा संग्राम में जीत कर प्रित्वी का राज्य भोगेगा। इस कारण हे अर्जुन, तु युद्ध के लिए निश्चित करके खड़ा हो जा। हार जीत, लाभ हानी और सुख दुखों को समान समझ कर युद्ध के लिए तयार हो जा। इस प्रकार युद्ध करने से तु पापको नहीं प्राप्थ होगा। हे पार्थ, ये बुद्धी तेरे लिए ज्ञानयोग के विशय में कही गई, और अब तु इसको कर्मयोग के विशय में सुन, जिस बुद्धी को जानकर, तु कर्मों के बंधन को भलीभाती त्याग देगा, अर्थात सर्वता नश्ट कर दालेगा। इस कर्मयोग में आरंब का अर्थात बीच का नाश नहीं है और उल्टा फल रूप दोश भी नहीं है, बलकि इस कर्मयोग रूप धर्म का थोड़ा साभी साधन, जन्म रित्यू रूप महान भय से रक्षा कर लेता है। यहां श्री भगवान के कहने का भाव है कि कर्मयोग का कभी नाश नहीं होता, इसके संसकार साधक के अंतह करण में स्थित हो जाते हैं और वे साधक को दूसरे जन्म में पुनह साधन में लगा देते हैं। निश्काम भाव से किये गए कर्मों का विप्रीत परिणाम भी नहीं होता है और ऐसा साधक भगवान को प्राप्थ हो जाता है। हे अर्जुन, इस कर्मयोग में निश्चयात्मिका बुद्धी एक ही होती है, किन्तु अस्थिर विचार वाले, विवेखीन सकाम मनुश्यों की बुद्धिया, निश्चय ही बहुत भेदो वाली और अनन्त होती है। जब फैसला लेना हो तो बुद्धी एक ही होती है, लेकिन जहां सोच की, फैसले की, निर्णय की कमी हो, वहां कई बुद्धिया काम करती है। यहां अनिर्णय की स्थिती के बारे में कहा गया है, जब आप फैसला नहीं ले पाते हैं, तो ना जाने कई दिशाओं में आपका ध्यान, आपकी बुद्धी जाती है, लेकिन अगर आप निर्णय करने की सोच ले, तो उसके बाद सिर्फ उस काम को करने का ही प्रण होता है हे अर्जुन, जो भोगों में तनमे हो रहे हैं, जो कर्मफल के प्रशंसक वेद्वाक्यों में ही प्रीती रखते हैं, जिनकी बुद्धी में स्वर्गी परम प्राप्य वस्तु है, और जिसके लिए स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है, यानि ऐसे बुद्ध काक चूर्बुक सिर्फ दिखाव शोभायुक द्वानी को कहते है, वो ढोनगी होते हैं, वो केहते बहुत कुछ है, लेकिन करते बहुत कम है, ऐसे लोगों से बच कर रहना चाहिए, जो कर्म की बातें सिर्फ भोग और आश्वर्य के लिए करते हैं, जिनका ध्य यह सिर्फ भोग और एश्वर्य है, उन पुरुषों की परमात्मा में निश्चयात्मे का बुद्धी नहीं होती। हे अरजुन, वेदों के कर्मकांध हमारी प्रकृती के तीन गुणों से जुड़े हैं, इसलिए तू उन भोगों एवं उनके साधनों में आसकती हीन, हर शोकादी द्वन्दों से रहित, योग और क्षेम को न चाहने वाला और स्वाधीन अनताह करण वाला हूँ। यहां श्री भगवान कहते हैं, वेद भी सिर्फ तीन गुणों में समाप्थ हो जाते हैं, उससे आगे वे भी नहीं जानते, उससे आगे है कर्म योग, श्री भगवान का कहना है कि कर्म करो, लेकिन उससे आसकती मत रखो। बेहत बड़े जलाशय के प्राप्थ हो जाने पर, छोटे जलाशय में मनुष्य का जितना प्रयोजन रहता है, उसी तरह से जिसने ब्रह्म तत्व को समझ लिया, तब उसके लिए वेदों की कोई आवश्यक्ता नहीं रह जाती है। तेरा कर्म करने में ही अधिकार है, उसके फलों में कभी नहीं, इसलिए तू कर्मों के फल के लिए काम मत कर। लेकिन ऐसा भी ना हो कि तू काम ही मत कर, कर्म करना है, लेकिन फल के लिए नहीं। हे धनन जय तू आसक्ती को त्याग कर तथा सिध्धी और असिध्धी में समान बुद्धी वाला होकर योग में स्थित हुआ कर्तव्य कर्मों को कर फल की इच्छा के लिए कर्म मत कर तुमको कर्मयोगी बनने के लिए संभाव में स्थित होकर कर्म करना चाहिए सकाम कर्मों को बुद्धी योग की अपेक्षा अत्यंत नीचा बतलाकर भगवान ने भाव दिखलाया है कि सकाम कर्मों का पल नाश्वानक्षनिक सुख की प्राप्ती है और कर्मयोग का पल परमात्मा की प्राप्ती है इसलिए दोनों में दिन और रात की भाती महान अंतर है इस समत्वरूप बुध्धी योग से सरकाम कर्म अत्यंत ही निम्नश्रेनी का है इसलिए हे धनन जय तू सम्बुध्धी में ही रक्षा का उपाय धून अर्थात बुध्धी योग का ही आश्रय ग्रहन कर सम्बुध्धी योग्ध पुरुष, पुन्य और पाप दोनों को इसी लोक में त्याग देता है अर्थात उनसे मुक्थ हो जाता है इससे तू समत्वरूप योग में लग जा ये समत्वरूप योगी कर्मों में कुशलता है अर्थात कर्म बंधन से छूटने का उपाय है क्योंकि सम्बुध्धी से युक्त ग्यानीजन कर्मों से उत्पन होने वाले फल को त्याग कर जन्रूप बंधन से मुक्त होकर निर्विकार परमपद को प्राप्थ हो जाते है जिस काल में तेरी बुध्धी मोह रूप दलदल को भली भाती पार कर जाएगी उस समय तु सुने हुए और सुनने में आने वाले इस लोक और परलोक संबंधी सभी भोगों से वैराग्य को प्राप्थ हो जाएगा भाती भाती के वचनों को सुनने से विचलित हुई तेरी बुध्धी जब परमात्मा में अचल और स्थिर थहर जाएगी तब तु योग को प्राप्थ हो जाएगा अर्था तेरा परमात्मा से नित्य सयोग हो जाएगा अर्जुन बोले हे केशव समाधी में स्थित परमात्मा को प्राप्थ हुए स्थिर बुद्धी पुरुष का क्या लक्षन है, वो स्थिर बुद्धी पुरुष कैसे बोलता है, कैसे बैठता है और कैसे चलता है। श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, जिस काल में ये पुरुष, मन में स्थित सम्पूर्ण कामनाओं को भली भाती त्याग देता है, और आत्मा से आत्मा में ही संतुष्ट रहता है, उस काल में वो स्थित प्रग्य कहा जाता है. दुखों की प्राप्ती होने पर, जिसके मन में उद्वेग नहीं होता, सुखों की प्राप्ती में जो सर्वता स्प्रहा रहत है, तथा जिसके राग, भय और क्रोध नश्ट हो गए है, ऐसा मुनी स्थिर बुद्धी कहा जाता है. जो पुरुष सर्वत्र स्नेह रहित होकर शुभ या अशुभ वस्तु को प्राप्त होकर ना प्रसन होता है और ना द्वेश करता है उसकी बुद्धी स्थिर है कच्वा सब और से अपने अन्गों को जैसे समेट लेता है वैसे ही जब ये पुरुष इंद्रियों के विश्यों से इंद्रियों को सब प्रकार से हटा लेता है तब उसकी बुद्धी स्थिर है ऐसा समझना चाहिए इसलिए साधक को चाहिए कि वो उन समपूर्ण इंद्रियों को वश में करके समाहित चित होकर मेरा ध्यान करे क्योंकि जिस पुरुष की इंद्रिया वश में होती है उसी की बुद्धी स्थिर हो जाती है विशयों का चिंटन करने वाले पुरुष की उन विशयों में आसक्ती हो जाती है आसक्ती से उन विशयों की कामना उत्पन होती है और कामना में विग्ण पढ़ने से क्रोध उत्पन होता है प्रोध से भ्रम पैदा होता है, स्मृती में भ्रम हो जाने से बुद्धी का नाश हो जाता है और बुद्धी का नाश हो जाने से उस पुरुष का पतन हो जाता है जिस प्रकार हवा के जोके नाव को भटका देती है, थीक उसी प्रकार मनुश्य की इंद्रिया उसकी बुद्धी को भटका देती है इसलिए हे महाबाहो जिस पूरुष की इंद्रिया उसके बस में होती है, उसी की बुद्धी स्थिर है भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जिस प्रकार समुद्र की स्थिती अचल है, भारी से भारी आंधी, तूफान आने पर या अनेक नदियों के जलप्रवाह उसमें प्रविष्ठ होने पर भी, वो अपनी स्थिती से विचलित नहीं होता, मर्यादा का त्याग नहीं करता, उस की स्थिती में जरा भी अंतर नहीं पड़ता, वो योगी परमात्मा में नित्य निरंतर, अटल और एक्रस्थित रहता है, जो मनुष्य संपूर्ण कामनाओं को त्याग कर ममता रहित, अहनकार रहित और स्प्रिहा रहित होकर विचरण करता है, वही मनुष्य शांती को प् स्थित नहीं होता है, यदि कोई जीवन के अंतिम समय में भी इस पत्पर स्थित हो जाता है, तब भी वह मेरे परमधाम को प्राप्त होता है, इस प्रकार उपनिशद, ब्रहमविद्या तथा योग शास्त्र रूप श्रीमद भगवद गीता के श्री कृष्ण अर्जुन स अमवाद में सांक्यय योग नाम का दूसरा अध्याय संपूर्ण हुआ।